Hi, this is Jasmeet from Jasmeet Classes. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, अपने घर पर सेफ होंगे। तो ये वीडियो आज की रहने वाली है SOL के, CBCS के स्टूडेंट के लिए, इसके साथ साथ जो बच्चे रेगुलर के हैं और जो बच्चे NCWEB के हैं उन सबके एग्ज़ाम्स हैं सेमेस्टर थ्री के, सेमेस्टर फिफ्थ के, ठीक है, और सेमेस्टर लास्ट के जो बच्चे रेगुलर के हैं। लेकिन जो बच्चे खासकर SOL के हैं उनके एग्ज़ाम हैं सेमेस्टर थ्री के। रिसेंटली उनके सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू के असाइनमेंट सबमिट हुए थे। इसके साथ साथ अब एग्ज़ाम्स हो रहे हैं आपके बारह दिसंबर से सेमेस्टर वालों के। अब जानते हैं इसके लिए अट्ठारह नवंबर को एक नोटिस रिलीज़ किया गया है सभी बच्चों के लिए, रेगुलर NCWEB और SOL के लिए। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सभी को सभी वीडियोस और नोटिफिकेशंस बिल्कुल टाइम से मिल जाए, क्योंकि यहाँ पर आपको कहते हैं प्रॉपर गाइडेंस मिल जाती है सभी चीज़ों को लेके। जैसे आपके कहते हैं असाइनमेंट हुए थे, मैंने आपकी कहते हैं पूरी हेल्प करी थी इस तरीके से। अब आपके एग्जाम होने जा रहे हैं Open Book Examination, ठीक है। अब बारह दिसंबर से आपके असाइनमेंट नहीं है, आपके Open Book Examination है और आपके ऑफलाइन एग्जाम्स भी हैं, यानी कि अगर आप चाहें तो आप सेंटर पे जाके भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, अगर आप चाहें तो कहीं भी बैठ के अपने Open Book Exam दे सकते हैं बारह दिसंबर से। इसके लिए फॉर्म ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत जल्द इसके लिए आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। अब थोड़े से अपडेट थे कि एग्ज़ाम किसके हो रहे हैं, किन को एग्ज़ाम देना है और किन किन बातों का ध्यान रखना है और असाइनमेंट किस तरीके से आपके होंगे, प्रॉपर तरीके से हम बात करने वाले। सबसे पहली बात कि जो बच्चे सेमेस्टर थ्री के हैं SOL के, उनको सिर्फ मौका दिया जा रहा है सेमेस्टर वन की, इनकेस कोई उनकी बैक आ रखी है या फिर वो कहते हैं कोई इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम फिल करना चाहते हैं सेमेस्टर वन का सेमेस्टर थ्री के एग्ज़ाम के साथ, तो वो कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो बच्चे सेमेस्टर लास्ट के हैं जिनकी कहते हैं ग्रेजुएशन, जो बच्चे रेगुलर के हैं जिनकी कहते हैं ग्रेजुएशन दो हज़ार बीस में पूरी हो चुकी है, वो चाहें तो सेमेस्टर फिफ्थ के लिए इम्प्रूवमेंट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं जो बच्चे रेगुलर के हैं। इनकेस अगर आप कहते हैं रेगुलर के सेमेस्टर फिफ्थ के स्टूडेंट हैं तो आप चाहें तो सेमेस्टर थ्री के जो आपके बैक आ रखी है या फिर इनकेस आपको इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम भरना है तो आप कहते हैं सेमेस्टर फिफ्थ के साथ अपने सेमेस्टर थ्री के एग्ज़ाम भी दे सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ आपकी डेट शीट अभी टेंटेटिव सिर्फ अनाउंस की गई थी कुछ टाइम पहले, लेकिन अभी आपकी कहते हैं कंफर्म डेट शीट आपको कहते हैं बहुत जल्द ऑफिशियली आपको मिल जाएगी और ये एग्ज़ाम आपके बारह तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे। अब एक सबसे मेन चीज़ बात यह है कि अगर आपने कहते हैं फॉर्म फिलअप किया था इन एग्ज़ाम्स के लिए, और इन केस आपने चूज़ किया कि आपको ये एग्ज़ाम ऑफलाइन देना है तो आप कहते हैं ऑफलाइन एग्ज़ाम देके आप ये एग्ज़ाम ओपन बुक भी दे सकते हैं अपने घर में बैठे बैठे। लेकिन इन केस अगर आपने कहते हैं मोड चूज़ किया था Open Book Examination के लिए और आप चाहते हैं कि आप कहते हैं एग्ज़ाम को सेंटर पे जाके दें, तो वो चीज़ कहते हैं पॉसिबल नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो इन बातों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखें। इसके लिए आपको कहते हैं जिस तरीके से आपके असाइनमेंट हुए थे रिसेंटली, सेम उसी तरीके से आपको टोटल चार घंटे दिए जाएंगे। तीन घंटे का समय होगा लिखने के लिए, एक घंटे का टाइम होगा पेपर को डाउनलोड करने के लिए और अपलोड करने के लिए। साइट रहेगी O B dot U dot A C dot in. इसके साथ साथ वहाँ पे जब आप कहते हैं पी डी एफ सबमिट करेंगे तो वहाँ पे आपको अंडरटेकिंग का ऑप्शन मिलेगा, उसे प्रॉपर तरीके से फिल करके आप कहते हैं कर लोगे जैसे आपने रिसेंटली किया था, कोई फर्दर चेंजेस नहीं है। ए फोर शीट आपको यूज़ करनी है, ये सब कुछ आपको कहते हैं पेपर के ऊपर मेंशन करना है। अब दिक्कत ये आती है कि जो बच्चे एस ओ एल के हैं वो सेमेस्टर थ्री की तैयारी कहाँ से करें। उन सब के लिए मैंने नोट्स रेडी कर दिए हैं सेमेस्टर थ्री के बच्चों के लिए, हिस्ट्री के, पॉलिटिकल साइंस के और हिंदी के। इसके साथ साथ सेमेस्टर वन में इनके साथ की कोई बैक आ रखी है तो उसके लिए भी नोट्स रेडी हो चुके हैं, तो आप कहते हैं वो भी ले सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके। इसके साथ साथ इन बातों का ध्यान रखें कि जब आप कहते हैं जब ये फॉर्म फिलअप करें एग्ज़ाम्स के लिए तो टाइम पे आप कहते हैं फॉर्म फिलअप कर दें, क्योंकि इसकी लास्ट डेट बहुत जल्द आने वाली है। तो कोशिश करें कि आज कल के अंदर अंदर फॉर्म फिलअप कर दें। और जब भी कहते हैं फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ पे जो मोड चूज़ करेंगे आप कहते हैं उसको बड़े ही ध्यान से आप कहते हैं चूज़ करें। तो इन बातों का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि बाद में कहते हैं ये सब कहते हैं फिर चेंजेस हो नहीं पाते हैं। और इसके साथ साथ जो आपकी ईमेल एड्रेस है और जो आपका फ़ोन नंबर है उसको आप कहते हैं अपडेट करें जो साइट है एस ओ एल की, ताकि आपको एग्ज़ाम टाइम पे कोई भी दिक्कत ना हो। क्योंकि जब पीछे एग्ज़ाम हुए तो कहते हैं बहुत दिक्कत हुई थी बच्चों को, उनका ईमेल आईडी अपडेट नहीं था। तो इसके लिए, और जो बच्चे एन सी वेब के हैं, जो उनके व्हाट्सएप ग्रुप्स होते हैं वहाँ पर आप कहते हैं अपडेट लेते रहें, जो आपके अपडेट्स आ रहे हैं और जो कहते हैं आपके एग्ज़ाम होने हैं इसके लिए आपकी डेट शीट आने वाली है, उसी में आपके कहते हैं जो बच्चों के एग्ज़ाम होंगे इम्प्रूवमेंट के, जो इनके एग्ज़ाम ईयर के होंगे, सब कुछ उस डेट शीट के अंदर होने वाला है। तो मेन मेन यही है कि आपके एग्ज़ाम बारह दिसंबर से होने वाले हैं, ओपन बुक एग्ज़ाम और इसके साथ साथ ऑफलाइन एग्ज़ाम। अभी आप पर है कि आप कहते हैं उस एग्ज़ाम को किस तरीके से देते हैं। और ध्यान रखें कि आप कहते हैं मोड को बड़े ही ध्यान से चूज़ करें, क्योंकि बाद में फिर कहते हैं चेंजेस नहीं हो पाएंगे। इनकेस अगर आपने गलती से ओपन बुक एग्ज़ाम चूज़ कर लिया और आप चाहते हैं कि आप जाके सेंटर पे एग्ज़ाम देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। इन केस कोई बच्चा किसी वजह से अपना पेपर चार घंटे के अंदर सबमिट नहीं कर पाता तो उसको मैक्स टाइम दिया जाएगा सिक्सटी मिनट्स का, यानी कि चार घंटे और सिक्सटी मिनट्स एक्स्ट्रा। पर अगर आप कहते हैं उस एग्ज़ाम को सबमिट करेंगे लेट तो वो एग्ज़ाम सीधा जाएगा कहते हैं आपकी एक रिव्यू कमेटी के पास। अब वो उन पर डिपेंड करता है कि वो उस एग्ज़ाम को कंसीडर करते हैं या कहते हैं आपको कहते हैं कॉन्टैक्ट करते हैं कि भाई क्या रीज़न था आपने एग्ज़ाम लेट सबमिट क्यों किया। तो कोशिश करें एग्ज़ाम को सही टाइम पे सबमिट कर दें। ये एग्ज़ाम कहते हैं आप कहीं से भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कहते हैं अपने दिल्ली में होना ज़रूरी है। आप कहते हैं जहाँ पर हैं आप वहाँ पे बैठे बैठे ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो प्लस पॉइंट आप सबके लिए बहुत बढ़िया है। जो भी पीछे असाइनमेंट हुए थे बहुत ही बढ़िया असाइनमेंट रहे हैं, बच्चों के बहुत बढ़िया एग्ज़ाम आए हैं और ये अब आपके ओपन बुक एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। हालांकि जिनके ओपन बुक एग्ज़ाम हुए थे उनका रिजल्ट अब तक नहीं आया है, जो बच्चे एस ओ एल के हैं और कहते हैं दोबारा से कोशिश कर रहे हैं S O L regular N C web वाले कि दोबारा से इन बच्चों के एग्ज़ाम ले ली जाए वो भी। लेट्स सी क्या होता है। मौका अच्छा है आप सबके पास, लेकिन वही है कि बहुत ध्यान से चीज़ें करें और कोई दिक्कत आती है तो definitely I will help you. आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, ये मेरा नंबर है और यहाँ पे आप कहते हैं कॉल कर सकते हैं। बाकी आप कहते हैं कोई भी कहते हैं बुक का यूज़ कर सकते हैं, ओपन बुक एग्जाम है। इसके साथ साथ जो बच्चे हैं पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के उनको टोटल छः घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो इन बातों का भी आप ध्यान रखिए, आपके पास अच्छा मौका है। जैसे आपके पहले एग्जाम हुए थे सब कुछ same to same as it is रहने वाला है, लेकिन कुछ चेंजेस हैं, बाकी रेस्ट आपका सब कुछ वैसे का वैसे रहने वाला है। तो टिल देन, तो गाइस यही थी आपकी आज वीडियो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस कर ले बेल आइकन को, ताकि आप सभी को सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम से मिल जाएं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then work hard, stay safe, bye bye, see you, take care. और जाके आप नोट्स चेक कर सकते हैं वेबसाइट के ऊपर। बाय।